So what is up guys कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं all new Renault Duster SUV के बारे में और आज उन चीजों के बारे में बात करने वाले हैं जो हमें इस SUV के बारे में ऑलरेडी पता है। जैसे कि आपको पता होगा, Renault और निसान ने मिलकर 5300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है इंडिया में, जहां पे ये लोग अपनी सिक्स न्यू मॉडल्स को लॉन्च करने वाले हैं, जहां पे सबसे पहली all new Duster, driver based MPV और दो ईवीज को लॉन्च करेंगे। इंडिया में Renault अपनी थर्ड जनरेशन Renault Duster को लॉन्च करने वाला है, जहां पे ये गाड़ी Hyundai की क्रेटा, मारुति ग्रैंड विटारा और टोयोटा हाईराइडर जैसी गाड़ियों को कंपेयर करने वाली है। तो चलो यार अब बात कर लेते हैं कुछ उन चीजों के बारे में जो हमें इस गाड़ी के बारे में ऑलरेडी पता है। सबसे पहले बात करता हूं तो इसमें हमें न्यू सीएमएफबी प्लेटफॉर्म देखने को मिलने वाला है। 2024 Renault Duster में हमें सीएमएफबी प्लेटफॉर्म देखने को मिलेगा, जो कि Renault अपनी सारे फ्यूचर प्रोडक्ट्स में यूज करने वाली है। इस प्लेटफॉर्म को यूज कर Renault अपनी SUV को ग्लोबल एमिशन और सेफ्टी स्टैंडर्ड के साथ मैच करेगी। साथ ही साथ अपने गाड़ियों के कंपोनेंट को भी इंटरचेंज कर सकते हैं डिफरेंट मार्केट में, यानी कि इंडिया और यूएसए के कंपोनेंट्स को आपस में चेंज कर सकते हैं, जिससे काफी ज्यादा पैसे बचेंगे Renault के। सेकंड चीज के बारे में बात करता हूं तो इस गाड़ी के साथ हमको टू सीटिंग लेआउट्स देखने को मिलने वाले हैं। रिपोर्ट्स के हिसाब से All New Duster में हमको दो सीटिंग कॉन्फ़िगरेशंस देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला रहने वाला है फाइव सीटर और रहने वाला है सेवन सीटर। फाइव सीटर जो है डायरेक्ट चैलेंज करेगा क्रेटा और ग्रैंड विटारा को, वहीं seven seater model upcoming Maruti Suzuki seven seater SUV को चैलेंज करेगा। अब बात करते हैं थर्ड डिटेल के बारे में, जो कि रहने वाला है hybrid power trains. Official specifications अभी तक हमको Renault Duster के पता नहीं है, लेकिन रिपोर्ट्स के हिसाब से ऐसा बताया जा रहा है कि इस गाड़ी में हमें इलेक्ट्रिक और plug in hybrid power train options देखने को मिल सकते हैं। जब इस गाड़ी को डिसकंटिन्यू किया गया था तो इसमें हमें 1.3 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलता था, जो कि 156 bhp की पावर प्रोड्यूस करता था। फोर्थ डिटेल के बारे में बात करता हूं तो इसमें हमें बिगर और नया डिजाइन देखने को मिलने वाला है। सो जैसे कि आपको पता होगा, डासिया ने अपने डासिया बिगस्टर कॉन्सेप्ट को अनवील किया था, तो कहीं ना कहीं ये गाड़ी उसी से मिलती जुलती हमको देखने को मिलने वाली है। अगर मैं प्रीवियस जनरेशन से इस गाड़ी को कंपेयर करूंगा तो ये काफी ज्यादा बड़ी हमें देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ काफी ज्यादा डिजाइन एलिमेंट्स हमको डासिया बिगस्टर कॉन्सेप्ट के ही देखने को मिलने वाले हैं। इस SUV में हमें मल्टीपल बॉडी पैनल्स देखने को मिल जाएंगे, साथ ही साथ LED lighting, integrated aluminium style skid plates देखने को मिल जाएंगी, जो कि कहीं ना कहीं डासिया बिगस्टर कॉन्सेप्ट की तरह रहने वाली है। पांचवी डिटेल के बारे में बात करता हूं तो वो रहने वाला है इसका launch timeline. All new Renault Duster हमारे पास इंडिया में 2024 या 2025 के स्टार्टिंग में देखने को मिलने वाली है। सर आप लोग बताओ आपको इस गाड़ी का वेट है कि नहीं? कहीं ना कहीं ये गाड़ी अगर लॉन्च हो गई अच्छे प्राइस पॉइंट में तो काफी ज्यादा कार कंपनीज की बैंड बजा सकती है। तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।